इंडिया, हमारी सोने की चिड़िया जिसके पंख किसी ज़माने में मोटे, चमकदार और सुनहरे रंग के हुआ करते थे, जिसकी चमक के पीछे हज़ारों किलोमीटर दूर समंदर पार बैठे अंग्रेज़ डाकू लुटेरे चुंबक की तरह खिंचे चले आए थे। अब वो पंख लाल गुलाबी, हरे पीले नीले हो चुके हैं। वो कहावत है ना, गैरों में कहाँ दम था, हमें तो बस अपनों ने लूटा। ठीक उसी तरह सोने की चिड़िया पे पिचकारी चलाने का काम किया है कुछ मंदबुद्धि और बेवकूफ़ी से भरपूर इंसानों के रूप में छुपे हुए पेंट ब्रश ने, जो अपनी तिरछी पेनी नोक से आपके दिमाग में छेद कर सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं दीक्षा, welcome to Filmi Indian. हाजिर हूं आपके लिए लेकर एक स्पेशल वीडियो जिसमें कोरोना वायरस से भी ज्यादा बड़ा हैवान उर्फ tiktok की आत्मा को श्रद्धांजलि अर्पित करने वाली हूँ। कुछ ऐसे पॉइंट्स बताऊंगी जिनको सुनने के बाद शायद ये बीमारी कभी दोबारा हमारे देश की तरफ आंख उठाकर झांकने की हिम्मत नहीं कर पाएगी। बाहर से चमक धमक वाली ये दुनिया कैसे अंदर से काले सांप की तरह जहरीली है, सब कुछ आपको आसान शब्दों में समझाऊंगी। और हाँ, एक सीक्रेट डील के बारे में भी बताऊंगी जिसका ऑफर मुझे खुद tiktok वाली टीम ने दिया है। मैंने सोचा अकेले अकेले क्यों, आप लोगों को भी बताया जाए कि कैमरे के पीछे क्या चलता है। tiktok वालों, आप भी कान लगाकर सुनिए, आपकी डील का जवाब आज इस वीडियो में देने वाली हूँ। पहला पॉइंट जुड़ा हुआ है बेशर्मी की सारी ऊंचाइयों को पार करने वाले फेक न्यूज के धंधे के साथ, जिसमें कभी किसी इंसान के मरने से लेकर किसी के दोबारा धरती पर जन्म लेने के झूठे किस्से बनाकर लाइक्स और व्यूज की भीख मांग ली जाती है, तो कभी चेहरे पे अदरक, नींबू या फिर मैगी मसाला लगा के गोरेपन पाने के नए नए नुस्खे सिखाए जाते हैं। डराने वाली बात है फेक न्यूज फैलने की तेज रफ्तार, जो सिर्फ कुछ सेकंड्स के खेल में लाखों करोड़ों लोगों को अपनी चपेट में लेकर किसी भी झूठ को सच में बदल सकती है। दूसरा पॉइंट जुड़ा हुआ है आजादी को गुलामी में बदलने के सीक्रेट मिशन के साथ, जिसकी स्क्रिप्ट हमारे पड़ोस में बैठकर चाइना बड़ी चालाकी से लिखने में जुटा हुआ है। दरअसल बात ऐसी है, भले ही tiktok एक पब्लिक प्लेटफॉर्म है, लेकिन इसकी डोर पूरे तरीके से चाइना के हाथों में अटकी हुई है। आप कितनी भी कोशिश क्यों ना कर लें, लेकिन tiktok पे कोई ऐसा वीडियो नहीं डाल पाएंगे जिसमें चाइना के खिलाफ बोला गया हो। आसान भाषा में बोलूँ तो tiktok पर आप वही देख सकते हो जो चाइना आपको दिखाना चाहता है। बार बार आपकी स्क्रीन पर वही बिना सर पैर वाले वीडियोस डालकर आपके दिमाग को धीमा धीमा जहर देकर अंदर से खोखला किया जाता है। तीसरा पॉइंट जुड़ा हुआ है अंग्रेजों के मशहूर खेल डिवाइड एंड रूल, यानी फूट डालो और राज करो वाले मंत्र के साथ। कभी सोचा है जब बात tiktok की होती है तो हर तरफ सिर्फ चार पांच क्रिएटर्स के ही नाम क्यों लिए जाते हैं, बाकी किसी पर कभी ध्यान क्यों नहीं गया? इसके पीछे एक सोची समझी साजिश है जिसमें गिनती के कुछ चेहरों का इस्तेमाल करके हमारे देश के लोगों को एक दूसरे के खिलाफ भड़काया जाता है। कभी धर्म तो कभी यूट्यूब वर्सेस tiktok का सहारा लेकर नफरत की आंधी चलाई जाती है, जिसमें लोग अलग अलग हिस्सों में बंटकर पूरे देश की ताकत को कमजोर कर देते हैं, जिसका सीधा फायदा बॉर्डर के पार बैठे tiktok के आका को होने वाला है। चौथा पॉइंट जुड़ा हुआ है दिखाई न देने वाले यमराज के साथ, जो 24 के 24 घंटे आपके फोन में छुपकर आपको अपनी तरफ खींचने की कोशिश कर रहा है और एक ना एक दिन आप भी उसकी बातों में फंसकर जिंदगी पे फुल स्टॉप लगा सकते हो। अभी कुछ दिन पहले की बात है, 16 साल की एक छोटी बच्ची ने मौत को गले लगा लिया, जिसको tiktok की दुनिया में लगभग 11 लाख से भी ज्यादा लोग फॉलो करते थे। इतनी कम उम्र में इतना बड़ा फैसला क्यों और कैसे? जवाब है दिमाग, जो आपके कंट्रोल से बाहर होकर tiktok जैसे यमराज के वश में जा चुका है। धीरे धीरे जब आप असली दुनिया से हटकर वर्चुअल दुनिया में सुकून खोजने लगते हैं और कम उम्र में भी सब कुछ पाने की भागदौड़ में शामिल हो जाते हैं, तो फेम का लालच जिंदगी की कीमत पे भारी पड़ जाता है। फेम से याद आया पांचवा पॉइंट, जो एक इंसान को लाइक्स और फॉलोअर्स की गिनती बढ़ाने के लिए किसी भी हद तक नीचे गिरा सकता है और शायद खुद की जान का सबसे बड़ा दुश्मन बनने पे मजबूर भी कर सकता है। एक सो कॉल्ड tiktok स्टार हैं जिनका एक प्राइवेट वीडियो कुछ दिन पहले सोशल मीडिया पे लीक हो गया था। बाद में पता चला कि वीडियो किसी और ने नहीं बल्कि मैडम ने खुद गलती से डाल दिया था। बोलने वाले तो यहाँ तक बोलते हैं कि बदनाम हुआ तो क्या हुआ, नाम तो हुआ ना। लेकिन जब इन सबसे भी काम ना चले तो जाकर ट्रेन की पटरी पर लेटकर वीडियो बनाइए या फिर एक छत से दूसरी छत कूदकर या फिर बाइक को पैरों की जगह हाथों से चलाकर स्टंट्स करिए। जान का खतरा हुआ तो क्या, पहचान तो बढ़ेगी ना। जिंदगी को जीने के लिए तो छह जन्म बाकी हैं, इस बार थोड़े फॉलोअर्स मिल जाएं तो कलेजे में ठंडक पड़ जाएगी। छठा पॉइंट tiktok और बॉलीवुड के लव अफेयर की पोल खोलने का काम करता है। दरअसल आजकल मार्केट में सिंगल सॉन्ग्स का जमाना है। पूरी फिल्म नहीं, सिर्फ एक पाँच छह मिनट का गाना बनाकर लोगों के सामने रिलीज करिए और बदले में मिलियन व्यूज लेकर रातों रात स्टार बन जाइए। लेकिन इसमें भी टैलेंट या फिर कंटेंट को मौका देने की गलती नहीं की जाती, बल्कि tiktok के मशहूर चेहरों को लेकर जबरदस्ती उनसे एक्टिंग कराने की नाकाम कोशिश करवाई जाती है। बस जो आज पाँच छह मिनट के गाने में आ रहे हैं, कल वो दो घंटे की फिल्मों में लीड हीरो हीरोइन बनकर हमारे बॉलीवुड को अपनी जेब में रख लेंगे। बाकी आप तो जानते ही हैं कि हमारी फिल्म इंडस्ट्री कितनी भोली है और पॉपुलैरिटी के नाम पे पैसा कमाना इसका सबसे पसंदीदा शौक है। यानी एक तरफ तो पहले से ही नेपोटिज्म नाम का दुश्मन सिनेमा से दीमक की तरह चिपक चुका है, तो दूसरी तरफ ये tiktok वाले बच्चे फ्यूचर में आउटसाइडर्स की मेहनत पे पानी फेरने की प्लानिंग करके बैठे हुए हैं। सातवां पॉइंट जुड़ा हुआ है tiktok चलाने वाले महान योद्धाओं के दिमाग में घुसी एक गलतफहमी के साथ, जिसमें कुछ सेकंड्स के लिए होठों को दाएं बाएं हिलाने के अजीब अजीब तरीकों को कंटेंट समझकर बेच दिया जाता है। नहीं मतलब हम सब तो बेवकूफ हैं जो घंटों बैठकर किसी वीडियो की स्क्रिप्ट लिखते हैं, फिर जैसे तैसे उसको रिकॉर्ड करने में एक दो घंटे खर्च हो जाते हैं और फाइनली आठ नौ घंटे के बाद वीडियो अपलोड हो पाता है। लेकिन ये सब कंटेंट थोड़ी है। कंटेंट तो वो होता है जिसमें आप एक कपड़े को दूसरे में बदल दो या फिर पाउडर लगा के पापा की परी बन जाओ। और सबसे आसान किसी दूसरे के बनाए हुए वीडियो को देखते हुए खुद का एक वीडियो बना लो। ये लास्ट वाले में बड़ी मेहनत लगती है। इन सबसे भी काम न चले तो फिर किसी एसिड अटैक सर्वाइवर का मजाक उड़ा लेते हैं, या फिर चलो किसी लड़की को पीट देते हैं, या फिर लड़के को लड़की बनाकर व्यूज कमा लेंगे। सब कुछ बाएं हाथ का खेल है। आठवां पॉइंट सबसे मजेदार है, जिसका हिस्सा मैं खुद बन चुकी हूँ। दरअसल tiktok का सबसे बड़ा कॉम्पिटिशन है यूट्यूब, जहाँ पर आप मेरे वीडियोस देखते हो। अब किसी भी लड़ाई को जीतने के सिर्फ दो तरीके हैं, या तो आप आमने सामने दो दो हाथ कर लो या फिर सामने वाली टीम के कुछ बंदों को अपनी साइड मिला लो, लड़ाई अपने आप खत्म हो जाएगी, यानी गद्दारी। तो बस tiktok वाले दूसरे रास्ते की तरफ बढ़ते हुए कुछ पॉपुलर क्रिएटर्स को अपने प्लेटफॉर्म पर खींचने की जबरदस्त कोशिश करते हैं, जिनके बारे में आप लोगों को भनक तक नहीं लगेगी। आपका मन ललचाने के लिए स्पेशल प्रोग्राम में शामिल होने का ऑफर दिया जाता है, जिसमें आपके चैनल को आगे बढ़ाने से लेकर हर छोटी बड़ी चीजों का ध्यान खुद tiktok वाले रखेंगे। आपको बस वीडियो बनाना है, बाकी मस्त आराम करिए। लेकिन एक बात ये tiktok वाले भूल गए, व्यूज, लाइक्स और फॉलोअर्स से भी ज्यादा मायने रखती है इज्जत, एक ऐसा शब्द जिसे tiktok का दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है। तो मेरी तरफ से tiktok आपके ऑफर को बड़ा वाला ना है, हिंदी में ना समझ आए तो चाइनीज में पढ़ लेना। लास्ट में बस इतना बोलूंगी, जब carryminati का एक वीडियो पूरे tiktok पर भारी पड़ सकता है तो समझ लीजिए जब हम सब एक साथ खड़े होकर tiktok का मुखौटा पहनने वाले चाइना के सामने खड़े हो जाएंगे तो उसकी पैंट का रंग आगे से नीला और पीछे से पीला होने में सिर्फ उतनी देर लगेगी जितना एक tiktok वीडियो बनाने में लगती है। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.